जय हिंद साथियों, मैं हूं अरुण कुमार और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं भारत का भूगोल, जिसमें आज का हमारा विषय है प्रायद्वीप भारत की नदियां जो अरब सागर में गिरती हैं। इससे पहले हम प्रायद्वीप की भारत की नदियों को दो पार्ट में डिवाइड करके पढ़ चुके हैं। ये हमारा पार्ट थ्री है, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं हिमालय नदियाँ और प्रायद्वीप की नदियों के बीच में क्या विशेष अंतर है। ये टॉपिक भी मेंस में, ये क्वेश्चन मेंस में लॉन्ग क्वेश्चन के के विषय में लिखने के लिए आ जाता है, तो इसको भी हम देख लेते हैं। तो जो प्रायद्वीप से निकलने वाली नदियां हैं वो कहाँ से ओरिजिनेट होंगी बताइए। प्रायद्वीप पठार से निकलने वाली नदियां जो हैं वो पहाड़ों से या झीलों से ओरिजिनेट होती हैं। जब बरसात होती है तभी उनमें पानी आता है, वर्ष भर पानी नहीं रहता है। जबकि हिमालय से निकलने वाली नदियाँ ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती हैं, वर्ष भर उनमें पानी रहता है। हिमालय से निकलने वालों की लंबाई लंबाई अधिक होती है, प्रायद्वीप से निकलने वाली नदियों की लंबाई कम होती है। हिमालय से निकलने वाली नदियाँ पूर्ववर्ती नदियाँ, अर्थात हिमालय के बनने की उत्पत्ति से पहले भी ये नदियाँ वहाँ पे बहती रही हैं और काट छाट के हिमालय को अभी भी गोर्ज का निर्माण कर रही हैं। जबकि प्रायद्वीप वाली नदियाँ अनुवर्ती नदियाँ हैं। इनमें हिमालय से निकलने वाली नदियों में बारह महीने पानी रहता है, हमेशा इनमें पानी की मात्रा बनी रहती है क्योंकि ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती हैं। जबकि प्रायद्वीप वाली नदियाँ जो हैं वो मौसमी होती हैं, खाली बरसात जब होती है तब उनमें पानी की मात्रा बढ़ जाती है, बारह महीने में पानी नहीं रहता है। विकास क्रम के हिसाब से देखें तो हिमालय की भी उत्पत्ति हो रही है। हिमालय एक नवीन संरचना है कंपेयर टू हमारा प्रायद्वीप पेनिनसुला। पेनिनसुला प्रौढ़ावस्था में है, करोड़ों साल पुराना है पेनिनसुला। तो हिमालय की नदियाँ भी नवीन हैं और जो प्रायद्वीप का भारत है उसकी नदियाँ प्रौढ़ावस्था में बूढ़ी हो चुकी हैं। जबकि हिमालयी नदियाँ अभी काट छाट कर रही हैं, अपने साथ सेडिमेंट्स को बहा के ला रही हैं, तो नवीन नवीन अवस्था में है, न्यू स्टेट में है। बेसिन की बात करें कैचमेंट एरिया की, तो हिमालय से निकलने वाली नदियों का कैचमेंट एरिया काफ़ी बड़ा होता है, जबकि पेनिनसुलर रिवर्स जो हैं उनका कैचमेंट एरिया छोटा होता है। कंपेयर कर रहे हैं हम दोनों की। हिमालय से निकलने वाली नदियाँ बड़े बड़े मैदानों का निर्माण करती हैं, जैसे कि इंडस के मैदान, ब्रह्मपुत्र का मैदान और गंगा का मैदान। जबकि प्रायद्वीप से निकलने वाली नदियाँ जो हैं वो मैदानों का निर्माण नहीं करती हैं, छोटे छोटे मैदानों का निर्माण करती हैं, वो भी समुद्र तट पे जाके, जैसे वेस्टर्न घाट प्लेन्स और ईस्टर्न घाट प्लेन्स। हिमालय से निकलने वाली नदियाँ जो हैं वो गहरी गहरी घाटियों का, गार्ज का, कैनियंस का निर्माण करती हैं, क्योंकि वो लगातार अपनी घाटी को गहरा कर रही हैं, पर्वत श्रृंखलाओं को काट रही हैं। जबकि प्रायद्वीप से निकलने वाली नदियाँ संकरी घाटियों का, छोटी छोटी घाटियों का निर्माण करती हैं, इतनी गहरी घाटियों का निर्माण नहीं करती हैं। और लास्ट में हमारा हिमालय से निकलने वाली नदियाँ जो हैं वो विसर्प का निर्माण करती हैं। विसर्प मेंडर्स का निर्माण करती हैं। मेंडर्स का निर्माण इसलिए करती हैं क्योंकि कम स्लोप में बहती है, मैदान में जाती है तो स्लोप बहुत कम हो जाती है और ये एक टेढ़ा मेढ़ा रास्ता इस तरह से मेंडर्स बना के बहती हैं। जबकि प्रायद्वीप की नदियाँ ज़्यादा स्लोप पे बहती हैं, इसलिए वो विसर्पों का निर्माण नहीं करती हैं, विसर्पों का निर्माण नहीं करती हैं।
तो आज के चैप्टर में जो हमने जिन नदियों के बारे में पढ़ने वाले हैं, देखने वाले हैं, जानने वाले हैं, वो नदियाँ हमारी सीक्वेंस में रहेंगी। राजस्थान की लूनी नदी, एक बार नाम देख लेते हैं इनका, जिस सीक्वेंस में हम पढ़ेंगे, बाकी मैप में तो सारी आगे आती रहेंगी। हम ये क्रम देख रहे हैं उत्तर से दक्षिण की ओर, ये सीक्वेंस याद रखिएगा, सीक्वेंस लगाने को आ जाता है। उत्तर से दक्षिण की ओर ये सीक्वेंस है। सबसे पहले लूनी नदी है जो अरब सागर में नहीं गिरती है। उसके बाद साबरमती, माही, नर्मदा, तापी, ये मुख्य नदियां हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी नदियां हैं जो अरब सागर में गिरती हैं जाके वेस्टर्न घाट से, लेकिन उनके बारे में हमें नहीं पढ़ना है। ऐसे तो हज़ारों नदियाँ होंगी, छोटी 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 छोटी, मुख्य नदियाँ यही हैं। लूनी, साबरमती, माही, नर्मदा, तापी। साबरमती, माही, नर्मदा, तापी, चारों की चारों नदियाँ अरब सागर के खंबात की खाड़ी में गिरती हैं। चारों नदियाँ खंबात की खाड़ी में गिरती हैं, साबरमती, माही, नर्मदा, तापी। इसके अलावा गोवा में दो नदियाँ आती हैं। देखिए गोवा में दो नदियाँ आती हैं, मांडवी और जुआरी, मांडवी और जुआरी, मांडवी और जुआरी। कर्नाटक में भी दो नदियाँ, कर्नाटक वाले क्षेत्र में भी दो नदियाँ हैं। देखिए कर्नाटक वाले क्षेत्र में दो नदियाँ हैं, सरावती और गंगा वैली, सरावती और गंगा वैली। केरला वाले क्षेत्र में तीन मुख्य नदियाँ हैं जो अरब सागर में गिरती हैं। यहाँ पे कौन कौन सी हैं? भर, भरत पूजा, ये सीक्वेंस उल्टा हो गया, देखिए ऊपर भरत पूजा आएगा, पेरियार नीचे आएगा, तो इसको आप अमेंड कर लीजिएगा, ये यहाँ पे आएगा भरत पूजा, पेरियार और सबसे लास्ट में आएगी पंबा। भरत पूजा, पेरियार और पंबा। इस सीक्वेंस में हम ये सारी नदियाँ पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले जो हमारी नदी हम पढ़ने वाले हैं वो राजस्थान की सबसे लंबी नदी है, जिसे हम कहते हैं लूनी नदी। लूनी नदी राजस्थान की सबसे लंबी नदी है लूनी नदी। कहाँ से ओरिजिनेट होती है? यह है हमारा अरावली। अगर आपने मेरा पेनिनसुलर प्लेटू पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है वीडियो, उसके ऊपर जो हमने लेक्चर बनाया, तो पहले आप उसको देख के इसको वीडियो को देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। यह है हमारी अरावली रेंज। अरावली रेंज में यहाँ पे आता है heart of the Rajasthan. Heart of the Rajasthan कौन से शहर को कहते हैं बताइए? अजमेर को कहते हैं। अजमेर के पास में एक पुष्कर वैली, आप घूमने गए होंगे तो पुष्कर वैली से ओरिजिनेट होती है हमारी लूनी नदी। पुष्कर वैली से ओरिजिनेट होती है लूनी नदी। सांबर झील से होकर बहती है, सांबर झील से होकर बहती है। राजस्थान की सबसे लंबी नदी है, राजस्थान की सबसे लंबी नदी है। अरब सागर में जाके नहीं गिरती है, कच्छ का रण में विलीन हो जाती है, कच्छ के रण में ही विलीन हो जाती है। देखिए ये कच्छ का रण है, राजस्थान का जो ऊपर वाला, ये गुजरात का जो ऊपर वाला क्षेत्र है इसको कच्छ का रण बोलते हैं। कच्छ का कुछ क्षेत्र पाकिस्तान में फैला हुआ है। ये उसको वाइट डेजर्ट भी बोलते हैं, वाइट डेजर्ट भी बोलते हैं। जब बरसात के क्षेत्र में ये दलदली क्षेत्र हो जाता है, यहाँ सब पानी भर जाता है। जब हाई टाइड आता है तब भी यहाँ पे पानी भर जाता है। गर्मियों के क्षेत्र में सब पानी सूख जाता है तो यहाँ पे नमक ऊपर दिखने लगता है और सफ़ेद सफ़ेद क्षेत्र चमकने लगता है। तो यह है कच्छ का रण। तो लूनी नदी से कच्छ के रण में जाके विलीन हो जाती है, अरब सागर तक ये नदी नहीं जाती है। क्वेश्चन पूछा जाता है कौन सी नदी अरब सागर तक नहीं जाती है, आंसर है लूनी नदी।
लूनी नदी को हम लवणवती या साल्टेड रिवर भी कहते हैं, लवणवती या साल्टेड रिवर भी कहते हैं। अर, अरावली रेंज अजमेर में पुष्कर वैली से ओरिजिनेट होती है। राजस्थान की सबसे लंबी नदी है। कच्छ के रण तक जाती है, समुद्र तक नहीं जाती है। सांभर झील से होकर बहती है। सांभर झील इंडिया की सबसे बड़ी inland lake, inland lake, India की सबसे बड़ी लेक चिल्का झील। और अगर हम इनलैंड लेक की बात करें तो सांभर झील, क्योंकि चिल्का एक लैगून है। देखिए ये कच्छ का रण जो मैं आपको बता रहा था, ये कच्छ का रण है। कच्छ का रण में गुजरात का ऊपर वाला क्षेत्र है, कच्छ वाला क्षेत्र, और ये है कच्छ का रण, रण ऑफ कच्छ। यहाँ पे देखिए दलदली क्षेत्र बना हुआ है। जब ये पानी सूख जाता है गर्मियों में तो यहाँ पे एक वाइट वाइट डेजर्ट सा चमकने लगता है। तो लूनी नदी इसी जगह आके विलीन हो जाती है इस क्षेत्र में, कच्छ के रण में। ये सैटेलाइट से ली गई इमेज है। उसके बाद हमारी दूसरी नदी आती है, देखिए इधर है हमारी साबरमती नदी। साबरमती नदी जो अक्सर न्यूज़ में रहती है। न्यूज़ में क्यों रहती है? फॉर साबरमती रिवर फ्रंट, काफ़ी फेमस है। साबरमती नदी भी ये अरावली रेंज है। अरावली रेंज में मेवाड़ वाले क्षेत्र में यहाँ पे एक जिला है उदयपुर जिला, उदयपुर डिस्ट्रिक्ट, जिसे झीलों का शहर भी कहते हैं। आप अगर कभी उदयपुर घूमने गए हैं तो आपने लेक पिचोला में बोटिंग तो ज़रूर ही की होगी। तो जैसे वहाँ पे लेक पिचोला है, वैसे ही वहाँ पे एक और लेक है, कहाँ पे? उदयपुर में। उस लेक का नाम है जय समुद्र झील। जय समुद्र झील, जय समुद्र झील से उदय होता है साबरमती नदी का, और साबरमती नदी जय समुद्र झील से उदय होने के बाद राजस्थान से बहती हुई आके गिर जाती है गल्फ ऑफ खंबात, खंबात की खाड़ी में। देखिए ये खंबात की खाड़ी है, ये वाला जो क्षेत्र है यह है खंबात की खाड़ी। तीन तरफ से, तीन ओर से धरातल से घिरे हुए पानी वाले क्षेत्र को खाड़ी कहते हैं। ये खंबात की खाड़ी है। तो इसी खंबात की खाड़ी में आके गिर जाती है साबरमती नदी। कहाँ से ओरिजिनेट हो रही थी? ओरिजिनेट हो रही थी यहाँ पे। देखिए एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे दो बड़े ही फेमस शहर हैं गुजरात के, एक है गांधीनगर, दूसरा है अहमदाबाद। गांधीनगर और अहमदाबाद दोनों ही शहर बसे हुए हैं साबरमती नदी के किनारे। गुजरात की दो और नदियाँ हैं, छोटी छोटी नदियाँ हैं जो अरब सागर में जाके गिरती हैं। जनरली एग्जाम में नहीं पूछता है, लेकिन नाम आप याद रखिए। देखिए मांडव, मांडव का पठार है, ये मांडव वाला क्षेत्र है, नीचे गिर का पठार है जहाँ पे एशियाटिक लोयन पाए जाते हैं। ये पूरा सौराष्ट्र वाला क्षेत्र है, अर्धचंद्राकार जो आपको दिख रहा है। तो यहीं से मांडव वाले क्षेत्र से दो नदियाँ और जेट होती हैं, एक सतरंजी, एक है भादर। खाली नाम याद रखिए, सतरंजी भादर, सतरंजी भादर, तो दोनों अरब सागर में जाके गिर जाती हैं। तो हम अभी देख रहे थे साबरमती नदी कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है? मेवाड़ के उदयपुर जिले से ओरिजिनेट हो रही है। उदयपुर में जय समुद्र झील से ओरिजिनेट हो रही है। रेंज का बात करें तो अरावली रेंज है। खंबात की खाड़ी में गिरती है, खंबात की खाड़ी में गिरती है। और दो मुख्य शहर इसके किनारे बसे हुए हैं, अहमदाबाद और गांधीनगर। तो साबरमती आश्रम तो इसके किनारे होगा ही क्योंकि वो गांधीनगर में है।
उसके बाद है हमारी माही नदी। कौन सी नदी है उसके बाद हमारी, देखिए माही नदी की बात कर लेते हैं हम, ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, इससे दो तीन क्वेश्चन बन जाते हैं। देखिए ये वाला जो क्षेत्र है ये ये है हमारी विंध्याचल रेंज, और ये है विंध्याचल का उत्तरी पश्चिमी किनारा, उत्तरी किनारा भी बोल सकते हैं। और ये है पूरा मालवा का पठार। कौन सा पठार? मालवा का पठार। मालवा का पठार का ढाल है उत्तर की साइड में, ठीक है। ये मैं आपको सब पेनिनसुलर प्लेटू जब पढ़ाया पार्ट वन उसमें बता चुका हूँ। तो इस ढाल के साथ ही नदियाँ यहाँ से बहती हैं उत्तर की दिशा में। यहाँ से कौन कौन सी नदियाँ निकलती हैं बताइए नाम उनके। चंबल निकलती है, काली सिंध निकलती है, बेतवा निकलती है, केन निकलती है। ये सारी नदियाँ जाके यमुना में या गंगा में मिल जाती हैं, गंगा के प्रवाह क्षेत्र में आती हैं। तो यहीं से इस विंध्याचल पर्वत के उत्तरी ढाल से ओरिजिनेट होती है माही नदी। अगर हम पर्टिकुलर जगह की बात करें तो वह धार जिला, मध्य प्रदेश का धार जिला, ये मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश के धार जिले से ओरिजिनेट होती है और उत्तर दिशा में बहती है जिधर को ढाल है। लेकिन आगे जाके इसको मिलता है राजस्थान फाल्ट, जो कि अरावली के दक्षिण पश्चिम दक्षिण पूर्व साइड में है राजस्थान फाल्ट। तो राजस्थान फाल्ट में ये नदी जाके यू टर्न लेती है और जाके गिर जाती है खंबात की खाड़ी में। यहाँ जाके ये नदी यू टर्न लेती है, खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। और ये देखिए जो मैंने लाइन बनाई है ये है हमारी कर्क रेखा। ये नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है। देखिए दो बार इस रेखा को काट रही है, तो ये नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है माही नदी। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है, कर्क रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है? माही नदी। कहाँ से ओरिजिनेट होती है? मध्य प्रदेश, धार डिस्ट्रिक्ट, विंध्याचल का उत्तरी ढाल भी एग्जाम में दे सकता है। पर्वत पूछे तो विंध्याचल पर्वत। राजस्थान फाल्ट में जाके यू टर्न लेती है, कर्क रेखा को दो बार काटती है और खंबात की खाड़ी अरब सागर में गिर जाती है। खंबात की खाड़ी अरब सागर में जाके गिर जाती है। इसके बाद देखिए ये दिख रही है आपको, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये नर्मदा नदी। ये देखिए इसका ओरिजिन यहाँ से होता है, बिल्कुल छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र वाले बॉर्डर से। इसको थोड़ा आगे कर लेते हैं। ये मैकाल की पहाड़ियाँ हैं, ये है मैकाल की पहाड़ियाँ। मैकाल की पहाड़ियों से ओरिजिनेट होती है। मैकाल की पहाड़ियाँ जो कि मध्य प्रदेश में है। मैकाल की पहाड़ियाँ कहाँ पे हैं? मध्य प्रदेश में। मैकाल की पहाड़ियाँ मध्य प्रदेश से ओरिजिनेट होती है। कौन सी नदी? नर्मदा नदी। नर्मदा नदी। और मैकाल की पहाड़ियों में भी अगर हम पर्वत चोटी की बात करें तो ये जो मैंने पर्वत बनाया है ये है हमारा अमरकंटक पर्वत। अमरकंटक पर्वत से दो नदियाँ निकलती हैं। एक नदियाँ निकलने के बाद चली जाती है उत्तर दिशा में, नॉर्थ साइड में चली जाती है, उसका नाम है सोन, और पटना के पास जाके गंगा नदी में गिर जाती है। दूसरी नदी बहती है रिफ्ट वैली से और अरब सागर में गिरती है, उसका नाम है नर्मदा। ये रिफ्ट वैली से होकर बहती है, इसीलिए अरब सागर में गिरती है। देखिए इस क्षेत्र का ढाल जो है वो दक्षिण पश्चिम दक्षिण पूर्व दिशा में है इस क्षेत्र का ढाल, लेकिन ये अपने ढाल के विपरीत बहती है। कौन सी नदी? नर्मदा और तापी, क्योंकि ये रिफ्ट वैली से बहती है। रिफ्ट वैली क्या है मैं भी आपको बता रहा हूँ।
रिफ्ट वैली से होके बहती है, इसलिए ढाल के विपरीत बहती है नर्मदा और तापी। रिफ्ट वैली को हिंदी में बोलते हैं भ्रंश घाटी। देखिए ये हमारी ये विंध्याचल रेंज, ये हमारी सतपुड़ा रेंज है, इन दोनों पर्वत श्रेणियों के बीच से बहती है। मैकाल पहाड़ी, मैकाल पर्वत श्रृंखला से ओरिजिनेट होती है, भ्रंश घाटी से बहती है। इसके ऊपर एक बांध बना हुआ है, यहाँ पे यहाँ पे एक बांध बना हुआ है, बहुत ही फेमस बांध है, सरदार सरोवर बांध, आपने नाम सुना होगा ज़रूर। सरदार सरोवर बांध, जिसके पास बनाया गया है statue of unity, statue of unity. वहाँ पे हाल ही में एक रेलवे स्टेशन के लिए तीन चार गाड़ियों का, रेल गाड़ियों का उद्घाटन भी किया है प्रधानमंत्री ने। उस रेलवे स्टेशन का नाम आप कमेंट में बताइएगा। तो यहाँ पे सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी में बंधा हुआ है, बना हुआ है, जिसके पास में स्टैचू ऑफ यूनिटी, दुनिया का सबसे लंबा, सबसे ऊंचा स्टैचू हाइट के हिसाब से। नर्मदा नदी अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी है। अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीप भारत की सबसे लंबी नदी है। कौन सी नदी? तो हम देख रहे हैं नर्मदा नदी। नर्मदा नदी जिसे हम लाइफ लाइन ऑफ मध्य प्रदेश भी कहते हैं, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र से होके बहती है। गुजरात की भी इम्पोर्टेंट नदी है क्योंकि गुजरात के अंदर इस पर एक बांध बनाया गया है जिसका नाम है सरदार सरोवर बांध। सरदार सरोवर बांध, जहां से चार राज्यों को बिजली की आपूर्ति की जाती है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। सरदार सरोवर बांध के पास ही बनाया गया है statue of unity. Statue of unity जो कि दुनिया का सबसे ऊंचा स्टैचू है और भारत का गर्व भी है। कहाँ से ओरिजिनेट हो रही थी नदी? ये नदी ओरिजिनेट हो रही थी मैकाल श्रेणी की अमरकंटक पर्वत से, जो कि मध्य प्रदेश में है। विंध्याचल और सतपुड़ा के बीच से बह रही थी। खंबात की खाड़ी में गिरने वाली सबसे लंबी नदी, अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी, भ्रंश घाटी से होकर बह रही थी। दो नदियां भ्रंश घाटी से होकर बहती हैं, नर्मदा और तापी, इसलिए अपोजिट द स्लोप बहती हैं। अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी मैं आपको बता चुका हूँ। अगर हम प्रायद्वीप की नदियों की लंबाई के हिसाब से देखें तो तीसरे नंबर पर आती है प्रायद्वीप की नदियाँ। पेनिनसुला की थर्ड सबसे लंबी नदी है। पेनिनसुला की सबसे लंबी नदी गोदावरी, नंबर दो पे कृष्णा, नंबर तीन पे नर्मदा और नंबर चार पे महानदी। ये सीक्वेंस याद रखिएगा, सीक्वेंस एग्जाम में पूछा जाता है। लंबाई के क्रम अनुसार सीरियल में लिखने के लिए नदियों को आ जाता है। भड़ोच गुजरात में जाके एक ज्वारनद मुख का निर्माण करती नर्मदा नदी, ज्वारनद मुख का निर्माण करती है। और जबलपुर शहर जो है, जबलपुर शहर जो है वो इसी नदी के किनारे बसा हुआ है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी भी है।
जबलपुर के पास भेड़ा घाट में एक धुआंधार जलप्रपात का निर्माण करती है। वहाँ पे संगमरमर की पर की ठोस चट्टानें हैं, उनके ऊपर से जब ये नदी नीचे गिरती है तो दूधिया सा रंग का धुआं सा उठता है, इसलिए इसका नाम धुआंधार जलप्रपात है, जो बहुत ही मनोरम दृश्य है। आप शायद घूमने गए होंगे। तो जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे है, उसी के पास भेड़ा घाट में ये एक धुआंधार जलप्रपात का निर्माण करती है। जबलपुर अलग शहर है, जगदलपुर अलग शहर है। जबलपुर नर्मदा के किनारे बसा है, जबकि जगदलपुर इंद्रावती के किनारे बसा हुआ शहर है। इंद्रावती जो गोदावरी की सहायक नदी है, जो मैं आपको भारत प्रायद्वीप भारत की नदियाँ पार्ट टू में बता चुका हूँ। इसकी सहायक नदियाँ भी एग्जाम में पूछ लेता है, इसी की सहायक नदियाँ इंपॉर्टेंट हैं। बस सबसे इंपॉर्टेंट नदी अगर मैं एग्जामिनर होता तो मैं पूछता तवा, क्योंकि तवा और तवी में आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तवी जम्मू कश्मीर के जम्मू क्षेत्र से बहती है और तवा नर्मदा की सहायक नदी है। इसके अलावा शक्कर, हिरन और दूधी, शक्कर, हिरन और दूधी, दूध पे शक्कर, तवे पे शक्कर डाल के दूध मिलाया और उसको हिरन खा गया, कुछ भी सीक्वेंस बना लीजिए। तवा, शक्कर, हिरन और दूध, दूधी, ये नर्मदा की सहायक नदियां हैं। नर्मदा तीन राज्यों से बहती है, मैंने आपको बताया, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात। सबसे ज़्यादा लंबाई इसकी मध्य प्रदेश में है। देखिए ये है सरदार सरोवर बांध, ये सरदार सरोवर बांध है जो कि ये देखिए गुजरात वाले क्षेत्र में बनाया गया है। कौन सी नदी पे बनाया गया है? नर्मदा नदी पे बनाया गया है सरदार सरोवर बांध। ये भड़ोच है, ये है भड़ोच, और ये है ज्वार नदमुख। देखिए ये है ज्वार नदमुख, जहाँ पे नदी सीधे जाके समुद्र में गिर जाती है, डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। और जो बीच वाला क्षेत्र होता है यहाँ पे या तो पोर्ट बन जाता है, जैसे कि भड़ोच का पोर्ट, और नदी और नदी का और समुद्र का पानी, मीठा और खारा पानी आपस में मिल जाते हैं, और एक विशेष प्रकार की मछलियाँ और विशेष प्रकार की वनस्पति भी इस क्षेत्र में पाई जाती है। तो यह सरदार सरोवर डैम है। ये जो मैंने आपको बताया धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी पे कहाँ पे है? धुआंधार जलप्रपात जबलपुर के पास भेड़ा घाट में है। ये देखिए ये नदी तेज़ी से ऊपर से गिर रही है, संगमरमर की चट्टानें है मार्बल की, और ये धुआंधार जलप्रपात बना रही है। कितना ही सुंदर दृश्य देखिए, मनोरम दृश्य दिख रहा है। तो ये कौन सा प्रपात है? धुआंधार जलप्रपात, नर्मदा नदी, मध्य प्रदेश। जो मैं आपको बता रहा था कि भ्रंश घाटी से होके बहती है। देखिए जो बीच वाला क्षेत्र नीचे धंस जाता है किसी उठी हुई भूमि, ये हमारा पठार वाला क्षेत्र है, पूरा उठी हुई भूमि है, उसका कुछ क्षेत्र नीचे धंस गया है। जो क्षेत्र नीचे धंस गया उसे कहते हैं भ्रंश घाटी, और इन घाटियों से ही बहती है नर्मदा और तापी, इसलिए ये अपोजिट द स्लोप बहती हैं। इस तरफ है हमारा, अगर हम नॉर्थ टू साउथ की बात कर रहे हैं, ये हमारा विंध्याचल पर्वत है, ये हमारी सतपुड़ा रेंज है। और देखिए जब दो घाटियों के बीच में जो उठा हुआ क्षेत्र है, अभी नर्मदा बह रही है भ्रंश घाटी से, इधर तापी बह रही है, हम देखेंगे अभी तापी कहाँ बहती है, तो उसके बीच में उठा हुआ क्षेत्र जो है, जो कि वास्तव में पर्वत नहीं है लेकिन उठा हुआ होने के कारण पर्वत लग रहा है। देखिए ये गहरी जगह है, ये भी गहरी जगह है, और बीच में ये जगह उठी हुई दिख रही है, तो इसको हम बोलते हैं ब्लॉक पर्वत। ब्लॉक पर्वत तो सतपुड़ा एक ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है, सतपुड़ा एक ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है। अभी हम देखते हैं तापी नदी। तापी नदी कहाँ पे है, देखिए मैप। तो ये है हमारी तापी नदी, ये है हमारी तापी नदी जो भी मध्य प्रदेश से ही ओरिजिनेट हो रही है, मध्य प्रदेश से ओरिजिनेट हो रही है। मध्य प्रदेश में देखिए ये बैतूल वाला क्षेत्र है मध्य प्रदेश का, नागपुर के पास बैतूल का जिला है, बैतूल का पठार है ये। और बैतूल की पठार में सतपुड़ा रेंज के अंतर्गत आता है ये। और बैतूल के पठार में है हमारा एक जगह जिसका नाम है मुल्तई, मुल्तई वाली जगह है। तो मुल्तई बैतूल के पठार से मध्य प्रदेश से ओरिजिनेट होती है हमारी तापी नदी। और ये देखिए सतपुड़ा रेंज है और इसके नीचे मैंने आपको बताया था कौन सी रेंज होगी महाराष्ट्र में, बताइए इसका नाम, अजंता। और इधर सतमाला, अजंता, अजंता और सतपुड़ा के बीच में बहती है भ्रंश घाटी से तापी नदी। देखिए आपसे अजंता और सतपुड़ा पूछेगा और आप दो श्रेणियां देख के नर्मदा को सही टिक कर देंगे। पर्वत श्रेणी को सही से पढ़िएगा कौन सी पर्वत श्रेणी दी गई है। विंध्याचल और सतपुड़ा के बीच में थी नर्मदा, सतपुड़ा और अजंता के बीच में है तापी नदी। ठीक है, तापी नदी जो जाके खंबात की खाड़ी में गिर जाती है, ये भी तीन राज्यों से बहती है। किन तीन राज्यों से बहती है? देखिए मध्य प्रदेश से बह रही है, महाराष्ट्र से बह रही है और गुजरात से बह रही है। इस पर भी दो परियोजनाएं बनाई गई हैं, ककरापार और उकई। ककरापार और उकई, ककरापार और उकई तापी नदी की परियोजनाएं हैं। और तापी नदी के किनारे यहाँ पे बसा हुआ है, जहाँ पे ज्वार नदमुख एस्चुरी बनाती है, यहाँ पे है सूरत। ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है, सूरत किस नदी के किनारे है? सूरत नर्मदा के किनारे नहीं है, तापी के किनारे है। अक्सर लोग नर्मदा लगा देते हैं। नर्मदा के किनारे भड़ोच और जबलपुर है। तो हम तापी नदी देख लेते हैं। तापी के बारे में इतना ही है और ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है। तापी नदी ये भी भ्रंश घाटी से होके बह रही है, तापी भी भ्रंश घाटी से होके बह रही है। ठीक है, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात से बहती है। इसकी मैक्सिमम लेंथ महाराष्ट्र में है। सतपुड़ा और अजंता सतमाला के बीच में से बहती है। बैतूल मुल्तई वाले क्षेत्र से निकलती है मध्य प्रदेश, खंबात की खाड़ी में गिरती है। सूरत इसके किनारे बसा हुआ है, ज्वार नदमुख का निर्माण करती है और इस पर दो परियोजनाएं हैं, ककरापार और उकई। इंपॉर्टेंट नहीं है, नाम याद रखिए, ककरापाई, ककरापार और उकई। उसके बाद हम चलते हैं हमारी जो ये हमारा बना हुआ है, ये क्या है बताइए? यह है वेस्टर्न घाट। वेस्टर्न घाट, पश्चिमी घाट से निकलने वाली नदियाँ देखेंगे हम। तो पश्चिमी घाट से निकलने वाली नदियाँ हम देखेंगे। सबसे पहले गोवा की दो नदियाँ देखेंगे, कौन कौन सी? मांडवी और जुआरी। गोवा में दो दो नदियाँ हैं, मांडवी और जुआरी। इससे पहले हम देख लेते हैं पश्चिमी घाट से निकलने वाली नदियों में कुछ विशेषताएं होंगी। ये देखिए आप, ये हमारा वेस्टर्न घाट है, ठीक है, और इसका स्लोप इस तरह से है। ये मैं आपको सब बता चुका हूँ पेनिनसुलर प्लेटू पार्ट वन में। तो इसका घाट बहुत इस घाट का जो ढाल बहुत ज़्यादा है, तो इस क्षेत्र से जो नदियाँ निकलेंगी, वो तेज़ी से नीचे प्रवाहित होंगी, तेज़ी से प्रवाहित होंगी, काफ़ी तेज़ी से प्रवाहित होंगी और झरनों का निर्माण करेंगे, क्योंकि स्लोप ज़्यादा तो झरने ज़्यादा बनेंगे यहाँ पे, और जब झरने ज़्यादा बनेंगे तो जल विद्युत परियोजनाओं के लिए ये उपयुक्त रहेंगी। छोटी छोटी लंबाई की होंगी, झरनों का निर्माण करेंगी, जल विद्युत परियोजना के लिए उपयुक्त होंगी। बाकी इसके पश्चिमी घाट के जो पूर्वी सिरा है, पूर्वी किनारा है, वहाँ से निकलने वाली नदियाँ सब चली जाएंगी बंगाल खाड़ी में, जैसे जाती है हमारी गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। तो ये ढाल होने की वजह से इनमें कुछ विशेषताएं पाई जाती हैं। कौन कौन सी? तेज़ ढाल पर बहती हैं। वेस्टर्न घाट से निकलने वाली रिवर जो अरब सागर में जाती हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। तेज़ ढाल पर बहती हैं, इसलिए ज़्यादा स्पीड से बहती हैं, छोटी छोटी होती हैं, झरनों का निर्माण करती हैं और जल विद्युत परियोजनाओं के लिए उपयुक्त हैं, जल विद्युत परियोजनाओं के लिए उपयुक्त हैं। तो अब हम इसमें देखते हैं मांडवी और जुआरी, जो कि गोवा की प्रमुख नदियां हैं। मांडवी और जुआरी, मांडवी और जुआरी। देखिए ये इसको हम थोड़ा जूम कर लेते हैं जी। यह है गोवा, कर्नाटका और महाराष्ट्र के बीच में, और इसमें दो नदियां बह रही हैं, मांडवी और जुआरी, मांडवी और जुआरी। इनके बारे में हम देख लेते हैं। मांडवी नदी कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है? मांडवी नदी ओरिजिनेट होती है कर्नाटक वाले क्षेत्र से। कर्नाटक में एक बेलगाम है जहाँ पे ट्रेनिंग सेंटर भी है, किस चीज़ का आप बताइएगा। कर्नाटक बेलगाम से ओरिजिनेट होती है मांडवी नदी। पणजी इसी के किनारे बसा हुआ है, पणजी शहर मांडवी नदी के किनारे ही बसा हुआ है। इसको लाइफलाइन ऑफ गोवा भी कहते हैं। किस नदी को? मांडवी नदी को गोवा की लाइफलाइन भी कहते हैं, इतना याद रखिएगा। दूसरा है जुआरी नदी। जुआरी नदी, जुआरी नदी भी कर्नाटक से ही ओरिजिनेट होती है, वेस्टर्न घाट पे बहती है। गोवा की सबसे लंबी नदी है, गोवा की सबसे लंबी नदी जुआरी नदी है। गोवा की लाइफलाइन मांडवी नदी है। दोनों ही कर्नाटक से ओरिजिनेट हो रही हैं। और वास्को डिगामा पोर्ट जुआरी नदी के से संबंधित है, जुआरी नदी भी बना हुआ, मोस्ट इंपोर्टेंट पूछा गया है वास्को डिगामा पोर्ट कौन सी नदी पे है? जुआरी नदी, गोवा। उसके बाद देखिए दो नदियां कर्नाटक की हैं, कर्नाटक आ गया, कर्नाटक में दो नदियां हैं, शरावती और गंगावेली। छोटी छोटी नदियां हैं। गंगावेली का तो नाम ही याद रखिए सीक्वेंस में, गंगावेली। उसके पहले आती है शरावती। शरावती के लिए जानने के लिए इंपॉर्टेंट क्या है, देखिए शरावती कर्नाटक के वेस्टर्न घाट वाले क्षेत्र से ही ओरिजिनेट हो रही है, पूरा वेस्टर्न घाट है। वेस्टर्न घाट का भी सह्याद्री वाला क्षेत्र है, जो उत्तरी वेस्टर्न घाट है उसको हम सह्याद्री बोलते हैं। वेस्टर्न घाट का भी ये सह्याद्री वाला क्षेत्र है। तो जो हमारी शरावती नदी है वो कर्नाटक से ही ओरिजिनेट हो रही है। कर्नाटक में भी अगर हम बात करेंगे तो शिमोगा नामक क्षेत्र, शिमोगा डिस्ट्रिक्ट है, शिमोगा से ओरिजिनेट हो रही है। ये एक जलप्रपात का निर्माण करती है जिसे हम कहते हैं जोग जलप्रपात। एक झरना बनाती है, वाटरफॉल जोग जलप्रपात, जो कि भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। दो सौ तिरपन मीटर, 253 मीटर ऊंचा जलप्रपात है जोग जलप्रपात। जोग जलप्रपात के दो नाम और भी हैं, गरसोप्पा जलप्रपात या महात्मा गांधी जलप्रपात। कौन सी नदी पे है? शरावती नदी पे है।
कभी कभी एग्जाम में पूछा जाता है भारत का सबसे ऊंचाई पे स्थित जलप्रपात। दोनों बातों में अंतर समझिए, सबसे ऊंचा जलप्रपात, सबसे ऊंचाई पे स्थित जलप्रपात। तो सबसे ऊंचा जलप्रपात का मतलब हो गया वाटरफॉल की लेंथ कितनी है, दो सौ तिरपन मीटर के साथ जोग जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, जिसे गरसोप्पा या महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहते हैं। और अगर हम सबसे ऊंचाई पे स्थित जलप्रपात की बात करें तो वो है हमारा कुंचिकल, जो भी वो भी कर्नाटका में ही है, कुंचिकल जलप्रपात, जो हाइट के हिसाब से सबसे ज़्यादा ऊंचाई पे है। देखिए अगर कोई झरना हिमालय पर्वत के ऊपर बसा हुआ है और छोटा भी है तो हाइट के हिसाब से तो ज़्यादा ऊंचाई पे है। वही बात समझने की है, कुंचिकल जलप्रपात हाइट के हिसाब से सबसे ऊंचा है, सबसे ऊंचे स्थान पे है कुंचिकल जलप्रपात, जो कर्नाटक में ही है, बराही नदी पे है, दोनों कर्नाटक वाले क्षेत्र में ही है। सरावती नदी पे जोग जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, जिसे गरसोप्पा या महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहते हैं। कर्नाटक में ही बराही नदी पे कुंचिकल जलप्रपात, कुंचिकल जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचाई पे स्थित जलप्रपात और दुनिया का दूसरे नंबर पे दूसरे नंबर पे ऊंचाई पे स्थित जलप्रपात है कुंचिकल जलप्रपात। दोनों में अंतर समझ में आ गया, आई थिंक समझ में आ गया होगा। उसके बाद है गंगा वैली। गंगा वैली का नाम याद रखिए, शरावती के बाद कर्नाटक से निकलती है गंगा वैली नदी। देखिए ये है कौन सी जगह है ये बताइए, ये है जोग जलप्रपात, महात्मा गांधी जलप्रपात, या तीसरा नाम क्या है इसका, गरसोप्पा जलप्रपात। ये वाली हाइट है दो सौ तिरपन मीटर, 253 मीटर लंबाई का ये झरना है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात 253 मीटर जोग जलप्रपात। उसके बाद हम चलते हैं केरला। केरला वाले क्षेत्र में तीन नदियां यहाँ पे इंपॉर्टेंट हैं, कौन कौन सी, एक है Bharat pujya, पेरियार और पंबा। इसी सीक्वेंस में याद रखिए, उत्तर से दक्षिण की ओर। भरत पूजा भी कहते हैं, भरत पूजा भी कहते हैं, भरता पूजा भी कहते हैं, और इसको एक नाम इसका दूसरा भी है भरत पूजा नदी का, पोन्नानी नदी भी कहते हैं इसको, पोन्नानी, इसको पोन्नानी नदी भी कहते हैं। तो हम भरत पूजा के बारे में देख लेते हैं, छोटा छोटा है, ज़्यादा इनके बारे में याद रखने के लिए नहीं है। भरत पूजा, ये भरत पूजा ऊपर, तो भरत पूजा को पोन्नानी नदी भी कहते हैं। केरला की नदी है भरत पूजा है पोन्नानी नदी, केरला की सबसे लंबी नदी है, केरला की सबसे लंबी नदी है। अन्नामलाई की पहाड़ियाँ जो कि तमिलनाडु हैं वहाँ से ओरिजिनेट होती है। तो दो राज्यों से बहेगी, तमिलनाडु और केरला। अन्नामलाई की पहाड़ियाँ तमिलनाडु से ओरिजिनेट होती है, केरला की सबसे लंबी नदी है। And this is much enough about the Bharatpuzha. उसके बाद उसके बाद आती है हमारे दूसरे नंबर पे पेरियार, पेरियार नदी। ये सेम अन्नामलाई, तमिलनाडु की पहाड़ियाँ अन्नामलाई जो कि वेस्टर्न अन्नामलाई तमिलनाडु से ओरिजिनेट होती है। लाइफ लाइन ऑफ केरला भी कहते हैं किसको, पेरियार नदी को। केरला की सबसे लंबी नदी कौन थी, मैंने अभी आपको बताया कौन सी थी, भरत पूजा, इसको पोन्नानी नदी भी कहते थे।
पेरियार नदी तमिलनाडु से ओरिजिनेट होती है, अन्नामलाई की पहाड़ियों से। इसको लाइफ लाइन ऑफ केरला कहते हैं, लाइफ लाइन ऑफ केरला कहते हैं। इसके लिए इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस पर एक डैम बना हुआ है, इसका नाम है इडुक्की डैम। डुडुक्की नहीं है, ये इडुक्की है, ये लिखा हुआ है। इडुक्की बांध बना हुआ है, जिसे जो कि मुल्ला पेरियार योजना के नाम से भी जाना जाता है। और तमिलनाडु और केरला में इस इस बांध को लेकर अक्सर विवाद होता रहता है, न्यूज़ में रहता है, इसलिए याद रखिएगा इडुक्की बांध पेरियार नदी पर बना हुआ है। इसके बाद जो हमारी नदी है तीसरे नंबर की, जो मैंने आपको मैप मैप में दिखाया, उसका नाम है पंबा, पंबा नदी। पंबा नदी के बारे में इम्पोर्टेंट ये है कि केरला की बहुत ही इंपॉर्टेंट एक झील है वेम्बनाड झील। पंबा नदी अपना जल वेम्बनाड झील में गिराती है, अरब सागर में नहीं गिराती है। कौन सी झील में गिराती है? वेम्बनाड झील। अब देखिए वेम्बनाड झील बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आता रहता है, तो इसको भी हम यहीं पे कवर कर लेते हैं। वेम्बनाड झील भारत की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी झील है। लंबाई के हिसाब से भारत की सबसे लंबी झील है। लंबाई के अकॉर्डिंग देखें तो भारत की सबसे लंबी झील है। क्षेत्रफल के हिसाब से भारत की दूसरी सबसे बड़ी झील है। पहली झील कौन सी है सबसे बड़ी? चिल्का झील। वेम्बनाड झील जिसकी लंबाई छियानवे दशमलव पाँच, लगभग सौ किलोमीटर लंबी झील है। ये दो हज़ार तैंतीस स्क्वायर किलोमीटर का क्षेत्र है। भारत की दूसरी सबसे बड़ी झील और पहली सबसे लंबी झील। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, इसी तरह से याद रखिएगा। रामसर साइट के अंतर्गत ये आती है। रामसर साइट के अंतर्गत रामसर wetland में इसको 19 अगस्त 2002 को सम्मिलित कर लिया गया था और ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा रामसर wetland भी है। भारत का दूसरा सबसे बड़ा रामसर wetland या रामसर साइट भी है। भारत की सबसे बड़ी रामसर साइट कौन सी है बताइए? यस, सुंदरबन डेल्टा। देखिए ये है हमारी वेम्बनाड झील। देखिए इसकी लंबाई बता रहा हूँ आपको 96.5 किलोमीटर। ये वेम्बनाड झील है जो कि एक लैगून है। क्या है? जो कि एक लैगून है, लैगून है वेम्बनाड झील। इसको लोकल भाषा में कयाल कहते हैं, केरला की भाषा में इसको कहते हैं कयाल। कयाल कुछ नहीं होता, कयाल लैगून ही होता है। लैगून वो होता है जो बीच वाले क्षेत्र में से समुद्र का पानी एक पतली सी जगह से भर जाता है और बड़ा सा क्षेत्र में समुद्र का पानी घुस जाता है, अंदर एंटर कर जाता है। तो जो बीच में बड़ा सा बन गया इसको बोलते हैं लैगून, जैसे कि चिल्का। तो ये भी एक कयाल या लैगून है। देखिए यह है वेम्बनाड झील। मुझसे किसी ने कमेंट में पूछा था रामसर साइट क्या होता है। देखिए जो कोई wetland होती है, नम भूमि होती है, वो हमारी वहाँ पे पक्षियों के लिए काफ़ी उनका एक रहने का स्थान होता है, कीड़े मकोड़े वगैरह होते हैं, तो पक्षियों के लिए एक wetland अच्छी जगह मानी जाती है बायोडाइवर्सिटी के हिसाब से, जैव विविधता के हिसाब से। तो एक यूनेस्को में, यूनेस्को ने एक ट्रीटी साइन हुई थी 1971 में, 1971 में wetland को कंजर्व करने के लिए, कंजर्वेशन ऑफ द wetland, जो कि फोर्स में आई 1975 से। तो यूनेस्को ने कुछ जगह को, कुछ जगह को चिन्हित किया है एज ए wetland, तो रामसर साइट उनको बोलते हैं, रामसर साइट, रामसर साइट। ये मेनली पक्षियों के लिए इम्पोर्टेंट होती है।
Ramsar site, Ramsar site is a site designated to be international importance, international importance की जगह है ये under the Ramsar convention. Ramsar convention हुआ था 1971 में, 1971 में इस कंट्रीज़ के बीच में, और फोर्स में आया 1975 से, 1975 से। इसको बोलते हैं Ramsar convention, known as a Ramsar convention. तो ये होता है रामसर साइट, रामसर साइट। अभी एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है नदियों को लंबाई के क्रम में रखने के लिए, तो ये हमारा नदियों वाला चैप्टर भी खत्म हो रहा है, तो इनकी लंबाई भी हम एक बार, लंबाई याद आपको नहीं करना है, सीक्वेंस याद करना है। सीक्वेंस आता है, क्रम से लगाइए लंबाई के हिसाब से। हम केवल भारत के अंदर बहने वाली नदियों की बात करेंगे, भारत की बात करेंगे। भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा नदी, उसके बाद दूसरी नदी है गोदावरी नदी। तो उत्तर, उत्तर भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी, दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी हो जाएगी। इस इस सीक्वेंस से बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे। तीसरी सबसे लंबी नदी है कृष्णा नदी, प्रायद्वीप भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी हो जाएगी। चौथी सबसे लंबी नदी है भारत की यमुना नदी, तो उत्तर भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी हो जाएगी। देखिए इस तरह से क्वेश्चन बनेंगे। तीसरे नंबर की सबसे लंबी नदी है, सॉरी फिफ्थ नंबर की अगर भारतवर्ष के हिसाब से बात करें तो नर्मदा नदी, लेकिन नर्मदा नदी अरब सागर में गिरती है तो अरब सागर में गिरने वाली सबसे लंबी नदी हो जाएगी, अरब सागर में गिरने वाली सबसे लंबी नदी हो जाएगी। उसके बाद छठे नंबर पर आती है हमारी इंडस, ब्रह्मपुत्र, महानदी, कावेरी और तापी। ये सीक्वेंस देखिए, यहाँ से मैंने चार पांच क्वेश्चन बनाए, आप उनके फिर से रिपीट करके सुन लीजिएगा। अब सीक्वेंस हम देखते हैं, भारत की नदियाँ लंबाई के सीक्वेंस में गंगा, गोदावरी, कृष्णा, उसके बाद यमुना, नर्मदा, इंडस, ब्रह्मपुत्रा, महानदी, कावेरी और तापी। कन्फ्यूजन इन तीन में होता है, जब आपको सीक्वेंस में लगाने में देगा तो ये तीन तो उसमें ज़रूरी देगा, ये कन्फ्यूजन दूर कर लीजिए। गंगा, गोदावरी, कृष्णा, यमुना, नर्मदा, इंडस, ब्रह्मपुत्रा, महानदी, कावेरी और तापी। तो इस तरह से हमारा ये आज का लेक्चर जो हमने देखा अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीप की नदियाँ समाप्त होता है। आशा करता हूँ आपको ये पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। कुछ मिस्टेक हुई हो तो उसको आगे करेक्ट करेंगे, कमेंट करके बताइएगा। इंप्रूवमेंट, स्कोप फॉर इम्प्रूवमेंट। और अगर अच्छा लगा हो तो do like, share and comment. जय हिंद, जय भारत।